इंडिया पाकिस्तान के साथ अपनी जीप मेंडेन रखने में काम्याब रहा लेकिन वही इंडियन फैंस जो हैं फिर से चर्चा में आ गए हैं क्योंकि वो अपने ही देश में अपने ही गाने ने गा सकते इंडियन पाकिस्तान को क्योंकि हर चीज में परिशानी है यही देखने को मिला मैच में जब रिजवान जो है अपने पविलेन पर वापस जा रहे थे उस टाइन पर जो लोग है माँ पर मौझूद इंडियन फैंस नारी लगाने लगे तो इसमें इतनी जादा परिशानी की बात क्या है परिशानी की अगर बात करी जाए तो मुझे लगता है कुछ भी नहीं है लेकिन चुकि पाकिस्तानी मैच हार गया है और उन्हें हार हजम नहीं हो रही जो सेवन स्टी सेवन जीरो की वह एट वीरो चलिए और अब पीसी भी यानि की पाकिस्तान क्लिकेट बोर करेंगे कि देखिए हम मैच शील रहे थे हम मैच आ रहे और यह जो इंडियन फैंस है इन नारे लगा रहे थे अब मुझे समझ रहा रहा कि क्या इंडियन फैंस अपने पॉपुलर जो सॉंग्स हैं जो नारे हैं क्या वह नहीं लगा सकते हैं बिलकुल शायद पाकिस्तान कि अगर बात करी जाए कप्दान रहें पाकिस्तान के और शांदार बने बाजी करने के लिए जाने जाते हैं लेकिन 1997 के अगर बात करी जाए तो एक हिंडियन फैन थे वैसे तो कनाड़ा के कनाड़ा बेस थे लेकिन जो है उन्होंने इंडियन पॉरा लग गया और वो सीध मेरियों की बात करीजा था नू लड़ने चले जाते हैं लेकिन यांड़ थे तो यह चो इंगियन काूंस है वो सिर्फ नारे लगा रहे थे हैं अब मैच्भ लेकर सैवाब का बड़ा बयान सामने आरहा है और अनका कैना है कि वह चाहते है अफगानिस्थान पाकिस्तान को यहां पर भी एक और जीत आफगानिस्तान को मिल सकती है अगर थोड़ा सा मैच फसालिया तो बांगलादेश के साथ अपने होने वाले मुकामले के लिए टीम इंडिया पहुंची पूने विलिकुल पूने की अगर बात करी जाए तो उनने सफटूबर पहुंद बांगलादेश के खिलाफ मैच टेनने वाने हैं और रिकॉर्ड्स की तरफ अगर नजर डाने आपको स्क्रीन दे भी दिख रहा होगा अब तर अगर हैट टो हैट देखे तो 31 मैच हम लोगों ने जीते हैं आज जीता है बंगलादेश और जीत तो आसिल नहीं कर पाया बंगलादेश लेकिन कभी-कभी अफसेट कर देता है अगर 2007 के वर्ड कप की बात करी जाए तब एडिया को आ रहाया था और उस तीन में राहुल द्रवेड सचिंग दंदूल कर बड़े-बड़े लेजन थे जिसमें जाहीर खान भी थे और उसके बाद जो है वो क्या कुछ हुआ था सब जानते हैं लेकिन बंगलादेश जो है अगर उसका दिन है तो अफसेट कर सकता है लेकिन डरने वाली बहुत ज़्यादा बात नहीं है क्योंकि चार में से तीन बार इंडिया जीता ह जर्नलिस्ट पर भड़के लिटन दास कहा जा रहा है कि वहाँ पर जो सिक्योरिटी गार्ट्स मौझूद थे उन्हें कहके सारे जर्नलिस्ट को भाल जाने का आदेश दिया अब दिखे जर्नलिस्ट के अगर बात करी जाए तो उनका लगनता है कि कोई काम नहीं है यानि कि लिटन दास चाहते हैं कि वह सिर्फ खेले और कोई न्यूज ना बने बंगलादेश के अगर बात करी जाए कई ऐसे खिलाड़ी हैं जो विवादू में रहते हैं अक्सर वो इंगलेंड जो है वो अपनी अफगानिस्तान के साथ हार के बाद पूरे सोशल मीडिया पर जम कर ट्रोल हो रहा है हर जगे उनहीं के मीम्स नदर आ रहे हैं बिखोई मीम्स के अगर बात करी जाए तो देखे किस तरीके से मीम्स को लेकर बातचीत की जारी है और जब भी सो जादा जो है वो मार लगाई है और एक और मीम है यह बहुत जादा फनी है इसमें लिकाए यह बॉटम पर कौन है तो जो बैट कमिंस है वो जौस पटलर से कह रहे हैं तुम्हें नहीं पता कि कौन है तो ऐसे एक दो मीम्स में आपको और बता देता हूं अगर अपसेट की करी जाए- साल कक्राइए- साल 2011 में था मिलेंड को और एनटी में ताफ्वोर के अगर बाति हैं तो इसको लेकर सेवा का कहना हैं कि आॉस्ट्रेलिया और इंग्लेंड को टॉटी परchos और में पहें आफ़ी मैनत करने की जरुरत है विकुल टॉफोर के अगर बात करी जाए तो ऑस्टेलिया अभी फिलाल दसवे नमबर पर है और उससे उपर कहीं अफगानिस्तान है इंग्लेंड के अगर बात करी जाए कल उमीद एठी जा रही थी कि मैच बड़ी असानी से जीत लेगा लेकिन ऐसा हुआ नहीं बटलर हो या फिर कोई भी बड़ा बड़ा बड़े-बड़े खेलाडी हो जिसमें लियम लेविस्टोन भी है तो यह सारे खेलाडी नहीं चलें बेन स्टोक्स नहीं खेलें इंजरी ही वज़े से अब यह देखना होगा कि वो कब वाप्सी करते वह नजर आएंगे लेकिन इंग्लेंड की हार के बाद मीम्स का सिलसला जो है वो स्टोशन मीडिया पर शुरू हो गया है माइकल अथर्टन ने इंग्लेंड को क्रिटिजाइस करते हैं कहा कि अभी उनके सारे प्लेयर्स अंडरकुक्ड हैं उन्हें और एक्सपिरियंस की जरुरत है माइकल अथर्टन की अगर बात करी जाएं दिगज बलेबास रहें कप्तान रहें इंग्लेंड के और उनका ऐसा मानना है कि भाया यह जो इंग्लेंड की टीम है यह बहुत जादा एक्सपिरियंस साइड नहीं है इंडिया के नजरिये से अगर देखा जाए क्योंकि 2015 में जब जो टीम खेलने आई थी इंडिया में उसने कुछ कास कोफरमस नहीं किया था फिर 2019 में जो है वो काई ना काई ब्रेंडन मैकलन कूछ बनते हैं 2019 के बाद और यह एक नया गेम द पास एक्सपिरेंस है ना इंडिया में खेलने का फिर यह बहाने बाजी क्यों हो रही है शायद इसलिए कि इंडियन कंडिशन में खेलना आसान नहीं होता है और जिस तरीके से पाकिस्दान को लेकर अबने का कि बहाने बाजी हो रही है अब इंग्लेंड भी यह कर रहा है तो ये तो सारी बात थी क्रिकेट नियूस की लेकिन अब देखने की बात ये है कि कौन सी छोटी टीम किसी बड़ी टीम को हराती है क्योंकि वर्ल्ड कप में तो अभी यही देखने को मिल रहा है